हेलो फ्रेंड्स, वेलकम एंड वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल, रिवीव कॉर्णर बाई परवीन और आज मैं आप लोग के साथ शेर करने वाली हूँ, मिंत्रा के कुर्टा सेट हॉल जो कि सांगरिया ब्रेंड के हैं, तो परसनली मुझे सांगरिया ब्रेंड के कुर्टे या फिर कुर्टा सेट जो होता है वो मुझे बहुत पसंद आते हैं, क्योंकि उनकी कॉलिटी बहुत अच्छी होती है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अगर मेरे वीडियो आपको helpful लगता है पसंद आता है तो मेरे वीडियो को like करें चैनल को subscribe जरूर करें और अपने friends family के साथ share करें तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले कुर्टा set के साथ जो की है अक्स brand का और यह है ब्लू कलर का कुर्टा जिस पे फ्लोरल प्रेंट है इसका जो नेक है वो वी शेप में है और बैक में आपको कॉलर मिल जाता है इसकी फैबरिक कॉटन है फे और वाइक से आपको फ्लोरल पैटरं पर डिजाइन मिल जाती है ेथा कि इसका जो फ्लोरल पैटरं है वह बहुत ही यूनिक टाइप का है इस वाज़से इसका जो लूप है वह बढ़ जाता है हास यह डार्क ब्लू में है इसकी जो स्लीव है यह three fourth है स्लिफ से भी आपको सेम प्रिंट मिल जाता है और साइट से आपको स्लेट मिल जाती है इसकी कॉलिटी बहुत ही अच्छी है फाइन कॉटन है समर्स के लिए ये बहुत ही कमफर्टेबल है इसके साथ मुझे मिला है वाइट कलर का अफगानी पैंट जो कि ये है इसमें पीछे की तरफ एलास्टिक मिल जाती है फ्रंट पर आपको एलास्टिक नहीं मिलती है और साइट से आपको जिप मिल जाती है नीचे की तरफ ये प्लेट्स मिल जाते है ये भी प्योर कॉटन में है जो कि बहुत soft and comfortable यह कुर्टा सेट था आक्स ब्रैंट का नेक्स्ट कुर्टा सेट है जो कि है सांग्रिया ब्रैंट का वो है यह इसता कलर का कुर्टा सेट कॉलर नेक है और नेक पे आपको फ्रेंट पे ऐसे बटन मिल जाते है इसके नेक पे आपको इंब्रोइडरी मिल जाती है जो कि मस्टर्ड यलो और मारून कलर के शेड में है बहुत ही अच्छी तरह से इसका वर्क किया गया है यह इंब्रोइडरी बिल्कुल भी निकलने वाली नहीं है और नहीं चुबने वाली है बहुत ही अच्छी और fine quality का इसका वर्क है इसमें भी आपको 3-4th sleeve मिल जाती है इसके sleeve पे कोई वर्क नहीं है प्लेन है यह इसकी fabric silk में है इसमें कोई lining नहीं है इसकी silk अच्छी quality की है इस वज़़े से इसमें lining की कोई जरुवत नहीं है इसमें साइड में पॉकेट मिल जाते हैं और साइड से ओपन स्लिट यह पहने पर बहुत ही प्यारा लगता है यहां पर प्रिंसेस कट पैनल आपको मिलता है जो कि दिख रहा होगा प्रिंसेस कट स्टाइल में है यह यह फ्रंट से पूरा ओपन है जो कि बटन के थूँ हाफ क्लोज हो जाता है और यहां से नीचे थोड़ी दूर ओपन है इसके साथ मुझे रिसीव हुआ है मरून कलर का यह पैन यह भी सिर्थ फैबरिक में है यह मरून कलर में है इसमें भी कोई लाइनिंग नहीं लगी हुई है यह इलास्टिक इसके कमर पे नहीं लगी हुई है इसमें आप कह सकते हैं कि यह नाडे वाली है यह आप देख रहे हैं कि नाडा इसमें लगा हुआ रिसीव हुआ है मुझे अलग से आपको नाड़ा भी लगाने की ज़रूद नहीं है इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है और इसके साथ मुझे मिलता है जिदुपट्टा जो की नेट की फैबरिक का है यह हाड वाली नेट नहीं है यह सौफ नेट है सौफ कॉल्टी का जो नेट आता है यह वो है जो की चुबने वाला नहीं है और यहाँ साइड में आपको नीचे की तरफ गोल्डेन लेस की टेपिंग मिल जाती है हलकी शाइनिंग वाली टेपिंग है यह जो दुपट्टा है यह कुर्ते और जो इसका पैंट है उन दोनों के शेड को मिक्स करके हाफ दुपट्टे पे आपको मरूर शेड दिखाई देता है और हाफ पे आपको इसका ग्रीन शेड तूट ओन दुपट्टा है यह कि सॉफ्ट क्वालिटी का नेट है जो कि पहने बहुत कमफोटेबल होता है नेक्स्ट भी सैंग्रिया ब्रैंड का ही कुर्ता प्लाजो का सेट है जो कि बेज कलर का है कि यह देखिए कितना प्यारा है यह कि राउंड नेक में है और इसके नेक पे यह मरून धागे से ही वर्क हुआ है रेशम के धागे से हुआ है और यहां पे पूरे योक एरिया पे आपको गोटा पट्टी और जरी के थ्रेट से वर्क दिखाई देता है बना हुआ है और यह आर्म होल पे भी आपको मरून रेशम के धागे से ही वर्क हुआ है इसके नेक पे जो वर्क हुआ है इसकी वज़ा से इसका लूप बहुत ही अच्छा हो जाता है यह आप इसे पार्टी वियर के रूप में यूज कर सकते हैं इसकी स्लीव भी थ्री फोर्थ है और स्लीव पे भी सेम वर्क है जो कि आपको नेक पे मिलता है गोटा पट्टी और जरी के धागे का पतली सी मरून पाइटिंग मिल जाती है इसमें भी साइड में आपको पॉकेट मिल जाता है सांग्रिया के लगबग सारे ब्रैंड में कुर्ते में आपको ब्रैंड का जो भी कुरता है उसमें लगबग आपको सब में पॉकेट मिल जाता है इसमें भी साइड से स्लीट है और इसका नीचे के पार्ट में फ्रंट साइड में सेम वर्क आपको मिलता है जो कि आपको नेक पे और स्लीव में मिल रही है गोटा पट्टी और जरी के धागे से और यह मरून कलर की पाइपीं यह बहुत ही प्यारा कुर्टा है इसका कलर बहुत ही प्यारा है कि यह पूरा कुर्टा कि यह कॉटन फैब्रिक में हैं सॉफ्ट कॉटन है जिसको आप समर में वियरा कर सकते हैं इसके साथ मुझे मिलता है यह रेड कलर का प्लाजो कि कमर पे दोनों तरफ इलास्टिक लगी हुई है अच्छी क्वालिटी का लास्टिक यूज हुआ है और य यह है प्लाजो काफी अच्छी फ्लेयर है प्लाजो की यह भी कॉटन फैब्रिक में है यह बहुत ही कमपोटेबल और सॉफ फैब्रिक है नेक्स्ट कुर्ता भी सांग्रिया ब्रैंड काई है मैं यह भी लाइट ग्रीन शे मैं है अब कह सकते हैं पिस्टा ग्रीन इसके वी नेक पे वर्क हुआ है जो की ब्लू और रेड में है और यहां पर छोटे छोटे पेपर मीरर लगे हुए है जो कि जरी के थागे से स्टिक किये हुए आप देख सकते हैं और यह पूरी इंब्रॉइडरी है यह प्रिंट नहीं है राउंड नेक है इसका त्री फॉर्ट स्लीव है इसके स्लीव पे आपको वर्क मिल जाता है यह साइड में जैसा कि आपको नेक पे मिलता है सेम उसी तरह का वर्क आपको स्लीव पे भी मिलती है इसके बैक साइड पे भी चोटा सा इंब्रॉइडर पैच मिल जाता है आपको जो कि नेक पे जो वर्क हुआ है उससे मैचिंग वर्क है इसका भी कॉटन फैब्रिक है जो कि बहुत ही सॉफ्ट है समर्स के लिए पर्फेक्ट इसके साथ मुझे रिसीव हुआ है ब्लू कलर का पैंट कॉटन का है यह जो कि बहुत ही कमफोटेबल है फ्रंट पे आपको इलास्टिक नहीं मिलती है बैक पे आपको इलास्टिक मिल जाती है बहुत ही सॉफ्ट एंड कमफोटेबल फैब्रिक बहुत ही कमफोटेबल और खुब्सूरत पहनने में बहुत ही खुब्सूरत आपके लुप को बढ़ाती है इन सारे प्रोड़क्ट्स के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी और यह सारे के सारे मैंने मिंत्रा से ही पर्चेस किये हुए है नेक्स्ट है यह कूर्टा सेट यह भी सांगरिया का ही है यह प्रिंटेड है राउंड नेक है और इसकी फैब्रिक सिल्क है इसके साथ आपको लाइनिंग लगी हुई मिल जाती है जो की कॉटन की लाइनिंग है और पूरी फुल लेंद की लाइनिंग है यह यह आल ओवर ऐसा same print आपको मिल जाता है front पे and back पे three fours sleep की है ये same print slips पे भी है यह silk है बढ़ comfortable है और बहुत ही प्यारी लगती है पहनने में बहुत ही प्यारी लगती है इसके साथ cotton का यह pant मिलता है इसके कमर पे भी बैक में इलास्टिक है और फ्रंट पे इलास्टिक नहीं है बहुत ही सॉफ्ट कमपोटेबल फैब्रिक बहुत ही सॉफ्ट कॉटन सांग्रिया ब्रेंड के जो भी कपड़तन का कॉटन की कॉलिटी बहुत अच्छी होती है बहुत सॉफ्ट और स्मूध इसके साथ मुझे मिली है यह नेट की दुपट्टा पर्फेक्ट लेंथ में है सॉफ्ट नेट है हाड़ वाली नेट नहीं है जो की चुपती है यह सॉफ्ट नेट है जो कि आपको बहुत comfortable है इसके चारो तरफ से जो कुर्टे की फैबरिक है सिल्की प्रिंटेर उसी की piping लगी हुई मिल जाती है चारो तरफ इसकी lining लगी हुई है तो गाईज यह था आज का मेरा collection जो कि मिंत्रा से था जो कि सांग्रिया ब्रैंड का था और इसमें से एक कूर्टा से अक्स का था तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करें और अपने फीडबैक मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं थैंक्स पर वॉचिंग मुझे का अगर झाल, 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 झाल झाल, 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 झा झाल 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 झाल